सो, सभी प्रिय विद्यार्थी को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar, स्वागत है आपका हमारे एम के चैनल में।
सो, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सरकारी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस या फिर BSc NURSING कोर्स में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो नीट में आपको कितना स्कोर करना होगा, कितना रैंक आपको लेकर आना होगा, कितने मार्क्स आपको लेकर आने होंगे, तो यहाँ पर पूरा अपडेट हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे प्रिय विद्यार्थियों के, और जैसा कि आपको पता है सारे कमेंट हमारे द्वारा देखे जाते हैं। उनका यही कहना था सर हम गवर्नमेंट यानी कि सरकारी जो कॉलेजेस है, जो मेडिकल कॉलेजेस है, वहाँ से हम एमबीबीएस करना चाहते हैं तो हम कितना नंबर हमको लेकर आना है, हमको BSc NURSING करना है तो उसके लिए कितना नंबर हमको लेकर आना है, तो सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। ये देखिए, नीट की तैयारी करने वालों के लिए ज़्यादातर बच्चों का लक्ष्य पहले तो एमबीबीएस रहता है, ठीक है। अगर एमबीबीएस में नहीं हो पाता तो सेकंड उनका BSc NURSING रहता है। दोनों कोर्स अच्छे देखो, एमबीबीएस में आप एक डॉक्टर बन जाते हो, ठीक है, और BSc NURSING करके आप एम्स में अच्छा खासा अर्निंग कर लेते हो। जी हाँ बिल्कुल, एम्स में सबसे बड़ा मौका रहता है BSc NURSING वालों के लिए, ठीक है। तो दोनों अच्छे हैं, लेकिन आपको पहले मेहनत करना चाहिए एमबीबीएस के लिए, सेकेंडरी BSc NURSING के लिए। क्लियर। इसमें भी सरकारी कॉलेजों में कम फीस में पढ़ाई करने का मौका मिलता है, वो आपके लिए बेहतर रहता है। इस मौके को पाने के लिए बच्चे सालों तक तैयारी करते हैं। और चलो यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं national eligibility cum entrance exam, यानी कि आपका जो NEET NEET UG 2024 देने वाले कैंडिडेट के लिए ज़रूरी खबर है। सरकारी कॉलेजों में एमबीबीएस में दाखिला लेने के लिए पिछले साल कितनी रैंक गई थी, कितना स्कोर गया था, वो भी हम देखेंगे, ताकि वो अपनी तैयारी उसी हिसाब से करे और उसी के मुताबिक करे। ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और उसी के आसपास रैंक आपको लेकर आनी है। जैसे मान लो 2023 में कितना गया था ये आपको पता होना चाहिए, कौन सी कॉलेज के लिए। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं, नीट यूजी देने वालों कैंडिडेट के लिए ये भी जानना इंपॉर्टेंट है कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म कब आने वाले हैं। तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, नेशनल टेस्ट एजेंसी की ओर से जनवरी 2024 में इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। सो बेसिकली जनवरी के फर्स्ट वीक तक इसके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे, यहाँ पर न्यूज़ में मेंशन किया हुआ है। और NEET dot N T A dot A C dot in पर जाकर आपको फॉर्म अप्लाई कर देना है। और भी यहाँ पर देख लो, इसके बाद कट ऑफ की बात करें तो पूरी लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है। हर एक मेडिकल कॉलेज का कट ऑफ अलग-अलग रहता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। के जी एम यू का आप देख सकते हो, वर्धमान महावीर का आप यहाँ पर देख सकते हो। तो नीट का रैंक यहाँ पर 1800 के लगभग होना चाहिए, तब जाके के जी एम यू में आपका हो पाता है। वर्धमान महावीर की बात करें तो यहाँ पर नीट का रैंक एक सौ तिरसठ के करीब आपका होना चाहिए। और यहाँ पर और देख लो, यहाँ पर लेडी हार्डिंग जो मेडिकल कॉलेज है उसकी बात करें तो यहाँ पर छः सौ सत्ताईस तक रैंक आपका होना चाहिए तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। सरकारी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, ये एमबीबीएस की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। बीएस नर्सिंग की बाद में करेंगे अभी, ये एमबीबीएस का रैंक है। सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल चंडीगढ़ वाला, तो यहाँ पर नीट का रैंक कितना होना चाहिए, सात सौ छिहत्तर के लगभग। University college of medical college जो कि आपका यहाँ पर है, ये देखिए, तो यहाँ पर 1800 तक रैंक पर भी मिल जाता है। और भी काफ़ी सारी लिस्ट हमारे पास है, आपके राज्य की भी है। देखो एन आई आर में शामिल नहीं कॉलेज, काफ़ी सारे कॉलेज होते हैं, कोई राजमेस वाले होते हैं, कोई सेमी गवर्नमेंट होते हैं, कोई गवर्नमेंट होते हैं, वो तो लिस्ट हम MKS ACADEMY पर डाल देंगे, टेलीग्राम पर डाल देंगे, लिंक नीचे दे रखा है, वो तो फ्री में आपको मिल जाएगा। आंध्र प्रदेश का मेडिकल कॉलेज, यहाँ पर तो आपको छः हज़ार छः सौ प्लस रैंक पर भी मिल जाएगा। गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज, ये आपको नौ हज़ार रैंक अगर ले आते हो आप नीट में तो भी मिल जाएगा। पटना मेडिकल कॉलेज बिहार, तो ये आपको तीन हज़ार सात सौ पच्चीस तक मिल जाएगा। और Pandit Jawaharlal Nehru memorial medical college, ये आपको नौ हज़ार आठ सौ तिहत्तर तक मिल जाएगा। बीजे मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद नौ सौ छिहत्तर तक मिल जाएगा। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज शिमला तीन हज़ार पाँच सौ सत्तासी तक मिल जाएगा। बेंगलोर मेडिकल कॉलेज अनुसंधान पंद्रह सौ छाछठ तक। सरकारी मेडिकल कॉलेज ये आपको चौदह सौ तक। एमबीबीएस में दाखिला लेने वालों के लिए यहाँ पर देख लो कट ऑफ पिछले साल के लगभग ही रहता है, क्योंकि देखो फॉर्म अप्लाई करने वालों की संख्या बढ़ रही है, ठीक है, तो ऑब्वियसली बात है कि मेडिकल कॉलेज में सीटों की संख्या भी तो बढ़ रही है ना, तो इस हिसाब से बैलेंस हो जाता है। अब यहाँ पर बात आती है नंबरों की कि हमको कितना नंबर लेके आना है। तो स्टेट कोटे का तो आपको पता है पिचासी परसेंट रहता है आरक्षण, ठीक है, और ऑल इंडिया का पंद्रह परसेंट। तो राजस्थान, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, इसकी बात हम कर लेते हैं। तो सबसे पहले एम्स की बात करें तो कितना नंबर आपको लेकर आना है। तो एम्स की बात करें तो यहाँ पर 705 से अधिक स्कोर अगर आपका आता है तो एम्स आपको मिल जाएगा। वहीं जनरल कैटेगरी में आपका 610 से अधिक स्कोर पर, और यहाँ पर एस सी एस टी का देखो पाँच सौ, साढ़े चार सौ तक भी हो जाता है गवर्नमेंट। कहीं ना कहीं पर आपको मेडिकल कॉलेज अवश्य मिल जाता है। यहाँ पर अगर आप S C S T category में आते हो तो 500 के करीब भी आपको मिल जाएगा। सो यहाँ पर ये आपको पता होना चाहिए कि जनरल का 610 से लगभग होना चाहिए नंबर, और ओबीसी का भी करीब यही होना चाहिए, और एस सी एस टी का आपका यहाँ पर देख लो, एस सी का 500 करीब और एस टी का साढ़े पाँच सौ। अब ये एम बी बी एस का स्कोर है। अब आप बोलेंगे सर बी एस नर्सिंग के लिए कितना नंबर लेके आना है, तो देखो नीट के द्वारा जो बी एस नर्सिंग कोर्स में आपको प्रवेश मिलता है वो तो एक तो बी एच यू में मिलता है आपको, ठीक है, एक एल एच एम सी में मिलता है आपको, एक जिपमर में मिलता है आपको, एक राकोन राजकुमारी अमृत कौर कॉलेज, इनमें मिलता है। तो यहाँ पर जाता है cut off B S C nursing का।
सो, अगर आपको बीएचयू चाहिए, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटीज़, तो नीट में आपका स्कोर देखो जनरल ओबीसी के लिए जाता है यहाँ पर 420 के करीब, 420 से 450, ठीक है। ये कट ऑफ जनरल ओबीसी का BSc NURSING के लिए, और एस सी एस टी का 50 नंबर कम जाता है इनसे। लेडी हार्डिंग और राजकुमारी अमृत कौर कॉलेज का थोड़ा डाउन चला जाता है क्योंकि गवर्नमेंट है देखो, इस वजह से डाउन भी 400 करीब, ठीक है, क्योंकि अप्लाई बहुत ज़्यादा करते हैं ना इस वजह से। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर प्राइवेट कॉलेज के लिए, तो प्राइवेट का तो और डाउन जाता है, 350 तक भी आपको मिल जाता है जो प्राइवेट कॉलेजेस है। फॉर्म तो देखो जनवरी में आ ही जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर ही रखा है। कुछ कमेंट आ रहे थे उनको मैं देख लेता हूँ। ओके, तो आपके लिए पिछले वीडियो में यहाँ पर देखो कमेंट मैंने देख लिए, तो यहाँ पर, अ, अंजलि का कहना था thank you so much sir, thank you so much Anjali. देखो ऐसे कमेंट करते रहते हैं ना विद्यार्थी, तो मैं उनको जान जाता हूँ, ये वाली बात है। तो अंजलि काफ़ी टाइम से हमसे जुड़े हुए फोरम MKS से, तो इनको मैं जानता हूँ अच्छे से, ठीक है Anjali, thank you so much. और संगीता का कहना है कि सर 12वीं में प्राइवेट से है तो क्या एग्ज़ाम दे सकते हैं। देखो यहाँ पर कल एक वीडियो मैंने बनाया था कि योग्यता में बदलाव, हाँ जी हाँ बिल्कुल बहुत बड़ा बदलाव हो गया है। तो यहाँ पर संगीता का कहना है कि प्राइवेट से किया है तो एग्ज़ाम दे सकती हूँ, तो देखो यहाँ पर आराम से दे सकते हो, ऐसा कोई नहीं है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश आपके पास होना चाहिए और 17 साल उम्र आपका होना चाहिए और कम से कम आपका, अ, 45% होना चाहिए ट्वेल्थ में, तो आराम से दे सकते हो, ठीक है। और अपेयरिंग में हो तो भी आप दे सकते हो, कोई इशू नहीं है, क्योंकि एक नया अपडेट आया था, अ, कल तक मैं आपको बता दूंगा, जिसमें योग्यता में बदलाव हुआ है बहुत बड़ा। मतलब ये बोला गया है कि जो मैथमेटिक्स है ना जिनके एडिशनल में, वो भी अब नीट का एग्जाम दे सकता है। जिनके मान लो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और मैथमेटिक्स है और साथ में बायोलॉजी है ना, वो भी दे सकता है एग्जाम। अगला कमेंट यहाँ पर ले लेता हूँ मैं, पोस्ट बेसिक करना है तो इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा मैं अलग से। और एमबीबीएस का कहना है कि NIOS student eligible for 2018 PCM, PCM वाले नहीं है बेटा, ठीक है, पीसीएम वाले तो नहीं कर सकते, पीसीबी वाले अप्लाई करेंगे, ठीक है। ओके, और भी डाउट हो तो मेरे को बता दिया करो आप कोई भी, ठीक है। तो वही फॉर्म भरेंगे नीट का जिनके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है और इंग्लिश सब्जेक्ट है और जिनकी 17 साल उम्र कंप्लीट है, वो फॉर्म भरेंगे। बाकी एप्लीकेशन फॉर्म का अपडेट यहाँ पर भी मिल जाएगा, MKS ACADEMY आपने डाउनलोड कर रखा होगा तो पीडीएफ वगैरह सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ से तैयारी भी आप कर सकते हो मेडिकल टीम के द्वारा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, और भी कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट करके बता सकते हो। अगर आप यहाँ पर तैयारी करना चाहते हो तो इन नंबरों पे व्हाट्सअप कर सकते हो।